फिर से आप सभी का एक बार दोस्तों LTS में स्वागत है। बहुत दिनों से मैं नोटिस कर रहा हूं कि कमेंट्स में बहुत सारे लोग ऐसे हैं जो लॉट साइज वाली कंपनियां या आप एसएमई Stocks वाली कंपनियां या फिर माइक्रो कैप वाली कंपनियां कह सकते हैं, उनके बारे में जानने के लिए लोग लालायित हैं। तो मैं शुरुआत में कुछ चीज़ें आपको बता देना चाहता हूं कि यदि किसी भी कंपनी को आप कंसीडर करते हैं, जो आज मैं बताने वाला हूं, पाँच छः कंपनियां बताऊंगा, और उनमें किसी प्रकार की यदि आपको हानि होती है तो आपका होगा, लाभ होता है तो भी आपका ही है। मेरा सिर्फ यहाँ पे काम है कि उन कंपनियों को आपके समक्ष रखूं जो छोटी कंपनियां, लेकिन उनका व्यवसाय जो मुझे ठीक लग रहा है वर्तमान समय में, जो भी डेटा मिल पा रहा है उनकी वेबसाइट से या अदर साइट से। तो इस बात को आप मान के चलें कि भविष्य में किसी प्रकार के उस तरीके के कमेंट ना आए कि सर आपने वो कंपनी बताया था, हमने लिया था और उसमें हमको नुकसान हो रहा है। किसी भी स्टॉक को बाई और सेल के बारे में चर्चा नहीं कर रहा हूं, लेकिन उनके बिजनेस को लेकर ज़रूर मैं चर्चा कर रहा हूं। उससे आपको आइडिया लग जाए कि आपको लेना है या नहीं लेना है, आपको अपने खुद की पढ़ाई ज़रूर करनी है। पहला जो स्टॉक है हम ले रहे हैं सेलेकॉर। सेलेकॉर अगर देखें कंज्यूमर इलेक्ट्रॉनिक प्रोडक्ट्स हो जाते हैं, बहुत सारी फैंसी प्रोडक्ट्स हो जाते हैं और इनकी डिमांड अनवरत बनी रहती है। जैसे कि यहाँ पे आप ईयरबड्स हो गए, स्मार्ट वॉचेस हो गए, स्मार्ट टेलीविज़न हो गए, स्पीकर्स हो गए, नेक बैंड्स हो गए, मोबाइल फ़ोन्स हो गए, अनेक प्रकार के गैजेट्स जो हैं यहाँ पे आपको दिखाई दे रहे हैं। और इन प्रोडक्ट की डिमांड यानी कि कंज्यूमर प्रोडक्ट्स हैं तो बनी रहेगी। ये जो कंपनी है इसका काम है ट्रेडिंग करना, इन प्रोडक्ट्स को बेचना। काफ़ी प्रोडक्ट्स तो बढ़िया लग रहे हैं। बाकी की डिटेल्स हम अभी आगे चल के देखेंगे कि क्या इसका वर्तमान प्राइस है, क्या लॉट साइज है या इसकी मार्केट कैप कितनी है। अब इन कंपनियों के चुनाव के पीछे जो मकसद था ये था कहना कि ये बिकते रहेंगे, मुझे ऐसा लगता है, लेकिन फिर भी एक तरफ रिस्क तो होता है, कंपटीशन भी है। परंतु यदि कोई कंपनी, कोई मैनेजमेंट उसका इसको चलाना चाहे, अच्छे से आगे ले जाके छा जाए पूरे भारतवर्ष में, तो मुझे लगता है कि काफ़ी पोटेंशियल ऐसी कंपनियों में हो सकता है। दूसरी जो कंपनी है उसका नाम है पूर्व फ्लैक्सी पैक। इस कंपनी के भी प्रोडक्ट्स जो हैं काफ़ी बढ़िया हैं, बिजनेस टू बिजनेस हैं, बिजनेस टू कंज्यूमर भी हैं। और जो packaging films, printing inks, chemicals, plastic granule, master batches, titanium dioxide, इस तरीके के इनके प्रोडक्ट्स हैं। लेकिन इस कंपनी की एक विशेषता ये भी है कि एक कंपनी है कूल कैप्स करके, जो कि बॉटल्स के ढक्कन वगैरह बनाती है, कैप जिस प्रकार से नाम ही है, उसमें इनकी होल्डिंग है 62% के आसपास। तो वहीं पे इस कंपनी को थोड़ा सा और भी एक तरीके से आप कह सकते हैं कि ज़बरदस्त होल्डिंग है उस कंपनी में, तो वैल्यूएशन उस हिसाब से आप चेक कर लेंगे।
तीसरी जो कंपनी है ए आई के पाइप्स। ए आई के पाइप्स आप देखेंगे जो प्रोडक्ट्स हैं, जिस प्रकार से इंफ्रास्ट्रक्चर भारतवर्ष में चल रहा है या जिस प्रकार से इनका एक्सपोर्ट का प्लान होगा, पोर्टेबल वाटर सॉल्यूशंस में इनके प्रोडक्ट्स इस्तेमाल होते हैं, इरिगेशन में, oil and gas pipes, telecom industry में। अगली जो कंपनी है Pune e stock broker. Stock broker में जैसे एंजल वन ब्रोकिंग है, इस तरीके के बहुत सारे ब्रोकर्स हैं जो लिस्टेड भी हैं, तो उस तरीके की ये न्यू लिस्टेड कंपनी है। अगर आपको पसंद है इस तरीके की कंपनी क्या भविष्य में चलती रहेंगी, क्या किसी प्रकार का रिस्क है, वो सारा कुछ देखने के बाद आप इसको अच्छे समझें, इनकी वेबसाइट पे विजिट करें और भी डिटेल्स निकालने की कोशिश करें। अभी प्राइस वगैरह हम आगे देख लेते हैं। अगली जो कंपनी है आईबीएल फाइनेंस। आईबीएल फाइनेंस देखा जाए तो बहुत छोटी कंपनी है और पचास हज़ार तक का लोन देती है इन जस्ट थ्री मिनट्स। आप देख सकते हैं इन्होंने उल्लेख किया हुआ है। और ये भी न्यूली लिस्टेड कंपनी है, अभी हम देखेंगे डिटेल्स। ये ऐप बेस्ड लोन देते हैं, दस लाख प्लस ज़्यादा ऐप डाउनलोड्स हो चुकी हैं, आठ ब्रांचेज हैं, सात सालों से ये काम कर रहे हैं। इकोसिस्टम पार्टनर्स में आरबीआई, सिबिल, इस तरीके के आप देख सकते हैं, पेटीएम भी, एनपीसीआई, एनएसडीएल, एको, cash free payment, Experian, Digio, इस तरीके के इनके जो पार्टनर्स हैं। अब होता क्या है कि ऐसी कंपनियों में किसी भी दिन आरबीआई का मूड ख़राब हुआ तो सीधे कह दे कि भाई बंद करो ये अपनी ऐप, बहुत हो चुका। ये भी रिस्क रहता है, लेकिन ऐसा नहीं है कि कह देंगे, कुछ प्रॉब्लम्स आएंगी तभी कह सकते हैं। लेकिन अगर इनका बिजनेस बढ़ता गया, पैसा किसको नहीं चाहिए, तो कंपनियां जो हम आपके समक्ष लेके आए हैं, अगर देखा जाए वैसी कंपनियां जो एक लॉन्ग रन में भी चलती रहेंगी कि बिजनेस वाइज, बशर्ते किसी प्रकार कोई बड़ी समस्या ना आए। जैसे कि हमने ये बताया एक ब्रोकिंग इंडस्ट्री का, जैसे कि हमने पाइप्स वगैरह का बताया, ये भी चलती रहेगी, डिमांड बनी रहेगी। जैसे कि हमने पूर्व फ्लैक्सी पैक जो कि आप पैकेजिंग प्रोडक्ट्स देखते हैं, चिप्स वगैरह खाते हैं, अनेक प्रकार के अनेक इंडस्ट्रीज़ के लिए बनाते हैं। और ये जो कंज्यूमर प्रोडक्ट्स आपने देखा ही है, तो आईबीएल फाइनेंस हो गई। इसके बाद डीसीजी केबल्स एंड वायर्स, बहुत सारे लोग पूछते हैं कोई अच्छी केबल्स एंड वायर्स की जो है कंपनी बताइए, तो ये अभी लिस्ट हो रही है सोलह अप्रैल को। और आपको लगता है कि जो solar solar industry, solar power, ये सब कुछ जो चल रहा है आजकल, तो कॉपर वायर की बड़ी डिमांड रहती है। जो वायर्स होते हैं, जो इलेक्ट्रिफिकेशन के लिए जो भी इंफ्रास्ट्रक्चर है उसमें तो ये इस्तेमाल होते ही होते हैं। तो आप देख सकते हैं किस प्रकार के इनके प्रोडक्ट्स हैं वायर्स एंड केबल्स के, चाहे घरेलू हो चाहे इंडस्ट्रियल हो, अनेक प्रकार के प्रोडक्ट्स ये बनाते हैं अनेक प्रकार की कोटिंग्स के माध्यम से। पेपर कोटिंग भी है, फाइबर कोटिंग भी है, इस तरीके के। अब ये लिस्ट होने वाली है। आइए चलते हैं फटाफट देख लेते हैं क्या प्राइस वगैरह है। तो सबसे पहले जो सेलिकोर गैजेट्स लिमिटेड है यहाँ पे, उसका जो प्राइस चल रहा अभी दो सौ सत्रह का।
है ना। 1200 शेयर्स का एक लॉट है एनएससी एसमी। और अब देखेंगे कि पी रेशियो इसका 57 का है, प्राइस टू बुक वैल्यू 5.72 का है। इसकी जो मार्केट कैप है 455 करोड़ का, 10 की फेस वैल्यू और 28 सितंबर 2023 को इसकी लिस्टिंग हुई थी। छोटी कंपनी है, काफ़ी भाग भी चुकी है, लेकिन अभी काफ़ी ज़्यादा गिर भी चुका है अपने हाई से। तो उस तरीके से यदि आप अपनी रिसर्च करने में कामयाब होते हैं तो ज़रूर आप ऐसी कंपनियों में अपना डिसीज़न ले सकते हैं। क्योंकि होता क्या है कि जब आप 1200 यानी लॉट साइज़ वाली कंपनियां हैं, देख लें कुछ कंपनियों का हो सकता है कि लॉट साइज़ रिड्यूस भी हो जाता है, है तो वो समय समय पे करते रहते हैं, मैनेजमेंट के द्वारा अप्रूवल मिलने के पश्चात एक्सचेंजेस से, तो वो करते रहते हैं। तो ये देख लें कि जो क्या प्राइस बनता है। तो देख रहे हैं कि 1200 शेयर्स का 217 से आप गुणा करेंगे तो करीब दो लाख साठ हज़ार रुपये से ज़्यादा बन जाते हैं। इतना पैसा एक लॉट में लग रहा है, ये भी एक बड़ी समस्या है। अगर कोई अलग-अलग 3-4 कंपनियों में डालना चाहे तो बहुत बड़ा पैसा लग जाएगा। तो यही होता है, रिटेल निवेशक ना तो प्री आईपीओ में इन्वेस्ट कर पाता है, ना वो इन स्मॉल कैप इन एसएमई Stocks में आईपीओ में आवेदन कर पाता है, ना उसके पश्चात एक ढंग की कंपनी नज़र आती है तो उसमें निवेश करने में, क्योंकि लिस्टिंग ही 2-3 गुना के हो जाती है। तो वही समझ के आप जो है काम करें। रिटेल निवेशकों के हिस्से में वही आता है जब वो जब उन शेयर्स के टुकड़े हो जाते हैं, फिर वो 10-10 5-5 करके लेता रहता है जो भी प्राइस हो। अब पूर्व फ्लैक्सी पैक का अगर देखते हैं 227 का प्राइस चल रहा है, 1600 शेयर्स का एक लॉट है। बताइए, काफ़ी बड़ा पैसा यहाँ पे लग सकता है। एनएससी एसएमई का है। 477 करोड़ की इसकी मार्केट कैप है, 10 की फेस वैल्यू है। 5 मार्च 2024 को लिस्ट हुई थी, यानी कि एक मंथ हो चुके, हमने अपडेट भी किया था। लेकिन सोचिए कि इसका करीब आईपीओ प्राइस है 73 या 77 के आसपास ऐसा था। अब उससे तो 3 गुना तो लिस्ट के पश्चात हो चुका है। लिस्टिंग के बाद हालांकि भाग नहीं पाया है। 85 का पी है, प्राइस टू बुक वैल्यू 3.82 का है। ये सारी चीज़ें भी ध्यान देनी है। साथ ही ये फाइनेंशियल ईयर समाप्त हो रहा है और जिन और इन Stocks का जो हाफ ईयरली रिजल्ट्स आते हैं वो भी आएंगे, सारी कंपनियों के आएंगे, तो उसको भी देखने के बाद ही निर्णय लें। अब ये जो अगली कंपनी है पुणे ई स्टॉक ब्रोकिंग, जिनको इस तरीके की कंपनियों में निवेश करना है वो उस हिसाब से अपनी स्टडी कर सकते हैं। 128 की प्राइस पे है और 1600 शेयर्स का एक लॉट है। 10 की फेस वैल्यू, 200 करोड़ की मार्केट कैप है। 15 मार्च 2024 को इसकी लिस्टिंग हुई थी, यानी कि एक महीने भी अभी नहीं हुए हैं। 22 की पी पे है, प्राइस टू बुक वैल्यू 1.69 का है। अगला जो स्टॉक यहाँ पे ए आई के पाइप्स एंड पॉलीमर्स है, 114 की प्राइस पे है, 1600 शेयर्स का ये भी लॉट है।
और एन एस सी एस में है, ठीक है। तो ए आई के पाइप्स अगर देखते हैं, बी एस सी एस में है, 1600 शेयर्स का एक लॉट, 38 की प्राइस टू अर्निंग रेशियो पे प्राइस टू बुक वैल्यू 3.52 का है। बहुत छोटी कंपनी, 72 करोड़ की इसकी मार्केट कैप है, 100 करोड़ से भी नीचे है और 10 की फेस वैल्यू जनवरी 2024 को लिस्टिंग हुई थी इसकी, जनवरी फरवरी मार्च अप्रैल चौथा महीना चल रहा है। आईबीएल फाइनेंस 52 की प्राइस पे जब से भी लिस्ट हुआ है, देखिए इसका आईपीओ प्राइस ही करीब 51 रुपीज़ था और अभी भी 52 के आसपास है। 2000 शेयर का एक लॉट है, एन एस सी एस का है और एक सौ उनतीस करोड़ की इसकी मार्केट कैप है। 66 प्राइस टू अर्निंग रेशियो है, प्राइस टू बुक वैल्यू 2.40 का है, 10 का 10 की फेस वैल्यू 16 जनवरी 2024 को, तो ये भी अभी विशेष भागा नहीं है। क्या कारण है? रिजल्ट्स आने वाले हैं सभी के, प्रतीक्षा करनी पड़ेगी थोड़ा, इनके रिजल्ट्स लेट लतीफ़ी आते हैं तो वो भी प्रतीक्षा कर सकते हैं। इलेक्शन हो जाने दीजिए, नज़र बना के रखिए। रही बात डीसीजी वायर्स एंड केबल्स की, तो इसकी लिस्टिंग 16 अप्रैल को हो रही है, जो अभी वायर्स एंड केबल्स के बारे में हमने चर्चा की। 1200 शेयर्स का एक लॉट है, आईपीओ प्राइस तो 100 का है, लेकिन देखते हैं क्या लिस्टिंग होती है। जीएमपी तो कुछ खास नहीं था, मुझे लगता है बाजार का माहौल थोड़ा डगमगा रहा है, तो फ्लाइट ही लिस्टिंग होनी चाहिए। एनएससी एसएमई का ये भी है। तो 1 2 3 4 5 6, 6 Stocks के बारे में हमने आपसे चर्चा की। पूरा भाग्य आपका निर्भर है इन कंपनियों को, इन कंपनियों पे, इन कंपनियों के प्रमोटर्स पे, किस तरीके से कंपनियों को चलाते हैं। फंड रेज किया है तो ज़रूर कुछ ना कुछ करना चाहेंगे। इसके पहले हमने कई वीडियोस बनाए थे जो अच्छे परफॉर्म किए थे, हालांकि बाद में कुछ Stocks काफ़ी गिर भी गए थे, लेकिन कुछ कंपनियां बढ़िया की, जैसे एफएमसीजी की आपका अन्नपूर्णा स्वादिष्ट रहा हो। कुछ लोगों ने पूछा था कि सर सोलर इंडस्ट्रीज़ पे भी कुछ बताइए, तो हमने ओरियाना का बताया था, वो तो बहुत ही भाग गया है, 1200 हो गया बताइए। हमने अल्पेक्स के बारे में बताया था, लेकिन वो लिस्टिंग के बाद ही 3-4 गुना हो गया, काफ़ी भाग गया, तो हिम्मत नहीं होती, इतनी महंगे वैल्यूएशन पे हैं। और फिर उनका जिक्र इसलिए भी इस वीडियो में हमने नहीं किया, क्योंकि इस वीडियो में इसलिए नहीं किया कि बहुत ही वैल्यूएशन वाइज महंगे हैं और उनका लंबा फ्यूचर नहीं हो सकता कि आप जो है, हो सकता है कुछ प्रॉब्लम आ जाए, लेकिन ये चीज़ें बिकती रहेंगी जो हैं। अब भले ये फ्लॉप हो जाए, लेकिन मुझे लगता है भले ही थोड़ा सा बिजनेस मंदा हो जाए, लेकिन मुझे लगता है टीवी हर घर में आवश्यकता है, हेडफोन हर इंसान यूज़ करता है, बड्स यूज़ करते हैं, मोबाइल फ़ोन्स, स्पीकर्स, ये सारी चीज़ें। इसी तरीके से पैकेजिंग वाला बिजनेस भी चलता रहता है, अनेक प्रकार की इंडस्ट्रीज़ को सप्लाई करते हैं। तो बिजनेस को समझना बहुत ज़रूरी है, चाहे इस प्रकार के पाइप्स हों इंडस्ट्रीज़ में जो इस्तेमाल होते हैं अलग-अलग, चाहे फिर ब्रोकरी का धंधा हो, नारद जी ने कहा ये तो फलेगा फूलेगा कलयुग में, फिर ब्याज का धंधा हो, ये भी चलने वाला है।
तो इस तरीके से हमने उन्हीं कंपनियों को, छोटी कंपनियों को आपके समक्ष रखा, बिजनेस को फोकस करते हुए, ना कि वर्तमान वैल्यूएशन को या उनके फाइनेंशियल्स को देखते हुए। तो ये रहा दोस्तों आज का वीडियो। ज़रूर आप भी अपनी स्टडी कीजिए और अपने हिसाब से आप निर्णय ले सकते हैं। कोई सुझाव हो, कुछ विचार हो तो ज़रूर आप उनका कमेंट बॉक्स में उल्लेख कीजिएगा। Thank you for watching this video friends.